आपका दयानंद एकुप्रेशर यूटूब चैनल में स्वागत है दोस्तो, नौलेक इदा बेश्ट पॉवर, तो घ्यान जो है सबसे बड़ी सक्ति होती है तो मैं आपको एकुप्रेसर के द्वारा, शुम्बक के द्वारा, कलर के द्वारा, योगासन के द्वारा और प्राकृतिक चिक्सा के द्वारा गुर्टनाओं के रोग का इलाज इस वीडियो में न बताऊंगा, आप मेरा वीडियो पूरा देखें तो दोस्तो ज्यान के बदले में गिव एंटेक का सिद्धांत लागू रहना चाहिए देखिए हमारे ट्रिस्ट का एकाउंट नमर है आप भी कुछ दानपुन बदले में किया करें तो देखिए हमारा ट्रिस्ट किस तरह आपको ज्यान दे रहा है जिन मातों को बुजरब को दादी माओं को आज मैं देख रहाएं गुटने की भीवारी बहुत चल नहीं है गुटने सूज जाते हैं अकड जाते हैं और ये िस तरह नहीं मुड़ते जैसे मेरा घुटना हो रहा है सतले पदमासन भी नहीं लगा सकते गुटने वाले इस तरह नहीं लगा सकते जमीन पर भी नहीं बैठ सकते और बिलकुल दिन में रात में बहुत दर्द रहता है और जाड़े का मौसम आ रहा है तो इन में बहुत दर्द रहता है तो मैं आपको योग के द्वारा यह देखिए जिनके भुटनों में दर्द रहता है वह दद्दस बार इस तरह कर आ करें हैं लोक वाय करें करें और देखिये यह इप्रीः करें इन को इनको यह कहा करें ये क्रिया कराएं और बहुत ही सरच किसा मैं बता रहा हूं देखिए एकुप्रेसर के द्वारा ये हमारी दौनों टांगे होती हैं सूजोग के आधार पर और ये दौनों हात होते हैं ये सिर होता है तो देखिए जो बीच का जो जोड़ है ये पित जोड़ भी कहा जाता है क्लेच के पर तो इस जोड़ देखिए एक कृटना साब्रस बिंदू हो भी इस तरह लगाएं देखिए रात को भी इस तरह देखिए नयगिक दौनों हातों के बीच वाली अंगलियों पर देखिए ये गच़िए साध्रस एक प्रैसा पोईंट है देखिए यह यहां से हीट मिलेगी देखिए यह लाव यहां मिलेगा देखिए और यह इस्टार मेंडिर्ट है तो दस्टार मेंडेट लेड़ें और दोनों हाथों में लगा सकते इस तरह इस तरह लगाएं तेको कितना हम漏ões सॉइसर हमारा क्म्म डे रहा है आप घर वेटे अपने आप इलाज करां सकते कहीं इस तरह डुक्टर से मिल या इनी ईस तरह देखिए रहा है और देखिए प्राकृतिक किस्टा में जल्द्वारा गुटले का इलाज मैं समझा रहा हूं देखिए एक भगवने में गुनवना पानी ले ले और एक भगवने में बाल्टी में ठंडा पानी ले ले तो देखिए थंडे पानी का तौलिया और गरम पानी का तौलिया रखना है तो देखिए दो मिनट यह गरम पानी को पानी का देखिए इस तरह ले करके इस पर थंडा गरम से करना है आपको इस तरह सुवह साम करें इस तरह यानि के गरम पानी दो मिनट और चौथाई मिनट थंडा पानी इस तरह रखें दोनों घुटनों की सिकाई करें थंडा गरम तो इससे विशेश लाब मिलेगा घुटने का कोई भी रोग हो कैसा ही रोग हो कितना ही पुराना हो दो तीन महीने आप बुजरगो इस तरह कर लिया करें इसका कोई साइड फैक्ट में होता द जाना है और आप जानते हैं घंद्गी द्वारा लेट्रिन के द्वारा निकलती है और धिसाव के द्वारा निकलती है तो एको प्रेसर आधार diferen चलते हैं कि निका ली वर का स्पिलीन का No बैडर का और लीवर की कमझोरी सुस्क्त उख पर कि कमझोरी से इस पीरींड की कमझोरी से इन सब की कमझोरी से होता है तो यहां से यह सब प्लिपटी हो जाते हैं और और मुझा प्रभापत हमारा चालू हो जाता है तो दोस्तों मैं आपको दयानन्य ट्रेस्ट के माध्यम से प्रित दिन नया नया ज्यान आपको घर वैठी दे रहा हूं तो दोस्तों लाव मिलिया है तो आप भी हमारे ट्रेस्ट को अवस कुछ नुकुछ कुछ दान करने का कश्ट करें आपका पुन्य परम्पता परमात्मा करेंगा मैं डॉक्टर जैपाज सिंग आडिया एवं नेचरपेथ अध्यक्स महर्ची दयानन्द चैरिटीव जैंसेवा ट्रस्ट बुलेंसर मेरा मुवाइल नम्मर अठ्थानवे सत्तानवे पैस्तिस्त् जैहें जैवाराद